Well तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आप लोग का स्वागत है Normy Wrestling में। इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे आपके क्वेश्चंस के बारे में, यानी कि ये एक होने वाली है Q&A video और जहाँ पे आपके क्वेश्चंस पिक किए जाएंगे। मैंने कुछ दिन पहले पोस्ट डाला था कम्युनिटी टैब पे, जहाँ पर मैंने आप लोग के आपके क्वेश्चंस पूछने के लिए कहा था कि भाई मतलब लॉन्ग टाइम बाद, बहुत समय बाद यहाँ पर Q&A हो रहा है, तो इस वजह से मतलब एक्सपेक्ट कर रहा था कि क्वेश्चंस अच्छे खासे आए और लिटरली वही चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिली भी है। क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे खासे आए हैं। बाकी अभी उन्हीं क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लो फॉर the latest updates और ऐसी कुछ इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। एंड चलते फ्रेंड टॉपिक पे आते हैं। सो टॉपिक की शुरुआत करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल पहले क्वेश्चन से, और ये क्वेश्चन हमें देखने को मिल रहा है रेड्डी बलराजू का। तो इनका पूछना है कि भाई Dean Ambrose Roman Reigns set Roman Reigns WWE match. तो देखो यार, Dean Ambrose के रिटर्न के चांसेस वैसे भी बहुत ही रेयरली है कि वो हमें देखने को मिलेंगे, बट जब भी देखने को मिलेंगे AEW company के बर्बादी के बाद ही देखने को मिलेंगे। तो अभी से एक्सपेक्ट मत करके चलो कि हमें Dean Ambrose देखने को मिलेंगे। तो हो सकता है कि 1-2 साल बाद शायद से हमें Dean Ambrose देखने को मिले, या फिर 2028 के बाद, जब तक AEW company पूरी तरीके से बर्बाद नहीं हो जाती तब तक शायद ही हमें Dean Ambrose WWE के अंदर देखने को मिले। बट फिर भी अगर एक्सपेक्ट करना है तो 2028 एक्सपेक्ट कर सकते हो Dean Ambrose के लिए। बाकी वैसे नेक्स्ट वन कमेंट की तरफ चल लेते हैं। तो ये कमेंट है विश्वास केसरी का। तो इनका पूछना है कि Brock Lesnar crown jewel returns WWE 2024, तो the beast incarnate Brock Lesnar क्या क्राउन ज्वेल में देखने को मिलेंगे? सो नहीं, यस नहीं देखने को मिलेंगे, कोई भी चांस नहीं है कि ब्रॉक लेसनर हमें क्राउन ज्वेल में देखने को मिले। बट इतना कह सकते हैं कि टीजेस हैं फिलहाल के टाइम पे, तो आगे के लिए WWE यहाँ पर लाइन खोल रही है कि मे बी ब्रॉक लेसनर देखने को मिल जाए। बट क्राउन ज्वेल के लिए मुझे नहीं लगता कि भाई ब्रॉक लेसनर आएंगे भी और ब्रॉक लेसनर देखने को मिलेंगे भी। सो फिलहाल के टाइम पे होप्स को थोड़ा डाउन कर दो। बाकी वैसे अगले कमेंट की तरफ बढ़ लेते हैं। तो ये कमेंट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो कि है जॉन सीना HLR का। तो इनका पूछना है कि नेटफ्लिक्स के फर्स्ट शो रॉ में लेसनर का रिटर्न हो सकता है। सो यस, ये भी एक बहुत बड़ा टॉपिक है कि क्या ब्रॉक लेसनर का रिटर्न नेटफ्लिक्स के शो के दौरान हो जाए जैसे जॉन सीना का करवाया जा रहा है। तो मैं भी कह सकते हैं, बट जब तक चीज़ें अभी यहाँ पर नॉर्मल नहीं हुई है, बट WWE जिस तरीके से मेंशन कर रही है तो यस ग्रीन लाइन है कि हमें वो शायद से देखने को मिल जाए। बाकी सेकंड है कि भाई टॉप 10 सुपरस्टार्स आपके अकॉर्डिंग जो सीना को फेयरवेल टूर पे उन्हें फेस कर सकते हैं। टॉप 10 सुपरस्टार्स की बात आई तो फर्स्ट में यहाँ पर कार्मेलो हेस, सेकंड यहाँ पर ब्रॉन ब्रेकर, थर्ड यहाँ पर गोल्डबर्ग, I think मैं बड़े मैचेस भी चाहता हूँ कि देखने को मिले। फोर्थ यहाँ पर एक तरीके से मैं यहाँ पर पिक करना चाहूँगा भाई the rock, एक अगेन मैच देखने को मिल जाए। बट मेरे कुछ होप्स है कि वो होने चाहिए, बट ऐसे होंगे नहीं।
The rock के अलावा किसी और को भी पिक कर लेते हैं। The rock को हटाकर यहाँ पर मैं पिक कर लेता हूँ, जो कि किसी नए सुपरस्टार I think expect कर सकते हैं कि यहाँ पर, एक मिनट सोचने दो यार, सेथ रॉलिंस कह सकते हैं, yes Seth Rollins, and expect कर सकते हैं Roman Reigns again, and maybe यहाँ पर हो सकता है जॉन सीना का मैच हमें कर्ट एंगल के साथ में भी एक देखने को मिल जाए, बट कर्ट एंगल खुद ही रिटायरमेंट ले चुके हैं। एंड इवन यहाँ पर RVD ने भी कहा है कि उनको भी एक मैच चाहिए, तो I think कि उनको भी दे देना चाहिए। और कुछ यही कुछ सुपरस्टार मेरी नज़र में आ रहे हैं, बट यस गंथर उंथर जैसे सुपरस्टार भी हैं लाइन में, तो इन सभी सुपरस्टार्स को जो न्यू सुपरस्टार्स हैं उनको ओवर करने के लिए दे देना चाहिए और लास्ट में रैंडी ऑर्टन से मैच करवा के उनके रिटायरमेंट को क्लोज कर देना चाहिए। I think ये बहुत परफेक्ट रहेगा। बाकी वैसे बढ़ लेते हैं अगले कमेंट की तरफ। तो ये कमेंट है आकाश यादव को लेकर। तो भाई ब्रॉक लेसनर को लेकर ज़्यादा कमेंट्स है। ब्रॉक लेसनर का रिटर्न कब होगा और होगा भी तो ब्रॉक लेसनर रॉ में जाएगा या फिर स्मैकडाउन में? ब्रॉक लेसनर का रिटर्न पहली बात देखो यार आकाश भाई, पॉसिबल थोड़ा कम लग रहा है जिस तरीके से सिचुएशन चल रही है, बट एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि WWE के हिंट्स, ट्रिपल एच की बातें कुछ ऐसी बातें कहती हैं कि भाई हाँ हो सकता है ब्रॉक लेसनर आ सकते हैं। तो ब्रॉक लेसनर के रिटर्न मे बी 6-7 महीना मान के चलो या फिर 5-6 महीना कुछ और क्लियरेंस होता है तो मे बी शायद ब्रॉक लेसनर जरूर देखने को मिले, या फिर WWE की तरफ से और टीजर्स होते हैं तब। बट यहाँ पर ब्रॉक लेसनर रिटर्न करेंगे, यस मे बी फ्यूचर में हो सकता है उनका रिटर्न देखने को मिल जाए। एंड इवन यहाँ पर इनका पूछना है कि ब्रॉक रॉ में जाएंगे या फिर स्मैकडाउन में। मुझे लगता है रॉ में आना चाहिए और रॉ में ही आएंगे क्योंकि लास्ट टाइम वो रॉ में ही थे। अगर ऐसा होता है तो रॉ में ही आएंगे। नेटफ्लिक्स भी रॉ पे जा रहा है ना। वैसे अगले मतलब कमेंट की बात कर ले। सो ये है जो कि दी अंडरटेकर 8415 का। भाई अंडरटेकर पूछ रहे हैं कि Brock Lesnar plans after return. देखो यार ब्रॉक लेसनर का रिटर्न करके प्लान तो ये नहीं है कि आपका स्ट्रीक तोड़ दे, बट देखो यार ब्रॉक लेसनर का प्लान्स अभी कुछ बना ही नहीं है WWE की तरफ से, तो शायद ही देखने को मिले। अगर ब्रॉक लेसनर रिटर्न करते भी हैं जैसा कि मैंने कहा, तो हो सकता है कि गंथर के साथ में मैच देखने को मिले। यस एक्सपेक्ट कर सकते हैं Brock Lesnar versus Gunther after return plans. बाकी वैसे अगले कमेंट की तरफ चल ले तो ये है रसल हिंदी पॉडकास्ट। तो इनका कहना है कि Demon Finn Balor versus Uncle Howdy in WrestleMania 41, क्या ये मैच हो सकता है? Demon Finn Balor versus Uncle Howdy, I think yes, ये मैच करवाना चाहिए भाई, बहुत ही परफेक्ट चॉइस है आपकी और I hope so कि WWE इस चीज़ को लेकर कुछ सोचे। And Demon Finn Balor versus Uncle Howdy one of the best matches in line. और जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि भाई हमें कभी Demon Finn Balor versus the Fiend नहीं देखने को मिला, तो काइंड ऑफ कह सकते हैं कि वो भी इच्छा पूरी हो गई। I hope so कि ये हो। बाकी वैसे अगला कमेंट है जो कि रागिनी पनवार का, तो इनका पूछना है कि Q&A what next for Randy Orton, और Randy Orton versus Cody Rhodes WrestleMania में होगा, और क्या रैंडी ऑर्टन 17 टाइम बन सकते हैं चैंपियन, और Randy Orton versus John Cena कभी हमें देखने को मिलेगा? Please pick my question. तो क्वेश्चन तो काफ़ी परफेक्ट है और मुझे लगता है कि maybe WWE Cody Rhodes versus Randy Orton करवा भी दे, बट रसलमेनिया ठीक है, अगर जॉन सीना के साथ में भी मैच करवाना है तो मैं तो यही चाहूँगा भाई कि पहले तो Randy Orton versus Cody Rhodes WrestleMania से छोड़ के रॉयल रंबल में करवाओ, जहाँ पर चैंपियनशिप रैंडी ऑर्टन के हाथ में दो, एंड रैंडी ऑर्टन का मैच यहाँ पर फिर होना चाहिए जॉन सीना के साथ में, and John Cena versus Randy Orton का मैच होना चाहिए रसलमेनिया में, जहाँ पर रैंडी ऑर्टन को हराकर जॉन सीना चैंपियन बने, एंड then फिर रैंडी ऑर्टन वापस जॉन सीना को हराकर चैंपियन बने अगले पेपर व्यू में। तो ऐसा कुछ अगर होता है तो भाई स्टोरी देखने में मज़ा आएगी, और आपका जो ड्रीम है कि Randy Orton versus John Cena again, वो भी देखने को मिल जाएगा। मतलब कोई बुराई नहीं है ना अगर ऐसा होता है तो। बाकी देखते हैं, वो तो WWE वाले की क्रिएटिव टीम के ऊपर डिपेंड करता है वो करते क्या हैं। बाकी वैसे अगला कमेंट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है रण सिंह चौहान का। तो इनका पूछना है कि 2028 में दोबारा से the shield बन सकती है, रोमन से डीन पहली रहते हो सकते हैं क्या, मतलब पहले की तरह हो सकते हैं। सो इनका यही है कि भाई the shield देखने को मिलेगी। सो यस, 2028 बहुत ही सही कहा है आपने, मतलब 2028 एक्सपेक्ट कर सकते हैं उस साल तक हमें कुछ ऐसा देखने को मिल जाए। यस, मैं एग्री करता हूँ इससे। बाकी वैसे अगला कमेंट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो कि है भाई आदित्य गिलबिले का। भाई बहुत ही ऑनेस्ट बंदा, बहुत ही प्यारा बंदा, साथ में चैनल के बना हुआ है, I like it bro, मतलब बहुत कुछ। वैसे यहाँ पर इनका क्वेश्चन है कि first who will dethrone Cody Rhodes for the undisputed championship. Cody Rhodes को कौन डिथ्रोन करेगा for the undisputed championship? So मेरे हिसाब से अगर कोडी रोड्स को कोई डिथ्रोन करेगा तो वो हो सकते हैं या तो मे बी रैंडी ऑर्टन या तो गंथर, ये दो में से कोई एक। हाँ, अगर WWE ऐसा कुछ करती है। बाकी अगर the rock Roman Reigns के ऊपर अगेन चांस लेती है तो भाई देखो थोड़ा बच के, बट रैंडी ऑर्टन एंड जो मुझे लगता है कि भाई रैंडी ऑर्टन और छोड़ के उनके अलावा केविन ओवेंस सुपरस्टार, ये लोग काफ़ी परफेक्ट पिक रहेंगे। बाकी देखते वो लोग क्या करते हैं। सेकंड इनका पूछना है कि royal rumble 2025 winners both men's and women's. देखो मेंस में बात करें तो मुझे लगता है कि इस टाइम फिन बैलर या केविन ओवेंस, भाई इन दोनों में से किसी एक को जिताओ भाई, ये दोनों काफ़ी नीडेड है। एंड वैसे वुमेंस की बात करें सो वुमेंस में मुझे लगता है कि भाई I think सारे सुपरस्टार्स ने जीत लिया है जो कि मुझे मेरी जो फेवरेट्स थी उनमें से, बट लिस्ट में एक और सुपरस्टार को जीतना चाहिए और वो है Liv Morgan. I think Liv Morgan को रॉयल रंबल जीतना चाहिए, तो काफ़ी अच्छा खासा हीट रहेगा। बाकी let's see होता भी है या फिर नहीं, हो ही जाएगा मुझे लगता है। बाकी वैसे अपने अगले कमेंट की तरफ चल लेते हैं, तो ये कमेंट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। वैसे इनका एक बात ये भी है कि love you bro, thank you, thank you भाई। बाकी अगले कमेंट जो कि हमें देखने को मिल रहा है आशीष माजी का। सो इनका पूछना है कि गोल्डबर्ग वर्सेस जॉन सीना कभी हो सकता है क्या? जॉन सीना का रिटर्न जनवरी में होगा या दिसंबर में?
सो जॉन सीना का रिटर्न होगा जनवरी में, यस एक्सपेक्टेशन वही की है और कह के भी वही किए गए हैं। तो जॉन सीना का रिटर्न हमें जनवरी में ही देखने को मिलेगा। और Goldberg versus John Cena chance है भाई, मतलब गोल्डबर्ग आ रहे हैं WWE के अंदर, अपीयरेंस दे रहे हैं, जॉन सीना भी आ रहे हैं, तो अभी चांस है ये लोग करवा सकते हैं, नहीं तो फिर नहीं मिलेगा देखने को फिर दोबारा कभी, अगर दोनों ही रिटायरमेंट ले लेते तो। सो कह सकते हैं कि चांस तो है, बट देखते हैं लोग कब तक करते हैं। बाकी बढ़ लेते हैं अपने मेन कमेंट, लास्ट कमेंट की तरफ। तो ये कमेंट है जैक बॉम्ब का। इनका कहना है कि भाई क्या ऐसा हो सकता है रॉयल रंबल Roman Reigns जीत जाए और वो कोडी रोड्स को चैलेंज करे रसलमेनिया 41 में, फिर रॉक भी आके कोडी रोड्स को चैलेंज करे कि मुझे तुझसे रसलमेनिया में पिन किया था, तो इस हिसाब से ट्रिपल थ्रेट मैच बन सकता है। और अगर ये मैच हुआ तो कौन जीतेगा, पिक my question. सो ख्याल तो बहुत ही बढ़िया, मतलब स्टोरी आपने बहुत ही बढ़िया बताई कि ऐसे ट्रिपल थ्रेट मैच करवाया जाए, Roman Reigns को रॉयल रंबल जितवाया जाए एंड कोडी रोड्स को फिर चैलेंज करे और the rock भी चैलेंज करे, ट्रिपल थ्रेट बने। सो इसमें मेरी विनर की बात करी तो I think मुझे लगता है कि Roman Reigns के पास आगे टाइटल आनी चाहिए, वो बहुत ही बढ़िया रहेगा, फिर भाई मज़ा ही आएगा। बाकी फ़िलहाल के टाइम पे I don't think so कि ऐसा कुछ होगा, बट हो सकता है अगर ऐसा ट्रिपल थ्रेट करवाने का कुछ प्लान बने तो ये आइडिया बहुत ही ईजी लगेगा। मुझे लगता है कि क्रिएटिव प्रोसेस को सबसे पहले आइडिया जो आएगा वो यही वाला आएगा, तो देखते हैं क्या होता है, मे बी। बाकी वैसे आप लोग का जो इतना क्वेश्चन पूछा thank you इसके लिए, और thank you आप लोग का वीडियो देखने के लिए। एंड वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
हर बार ये गेम करे, खून मेरा बॉयल करे, लिखनी है कहानी मुझे बोलो ना जुबानी, इन्हें ले लिया 100 फेरा, दिखता ना इनका सवेरा, वर्ड्स और रीलोड स्टार्टअप।